अस्सलाम वालेकुम, a very warm welcome to my channel cooking and baking with Irsa. उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और मेरी रेसिपी का वेट कर रहे होंगे। आज हमारे किचन में बनने जा रहे हैं जी बहुत ही मज़े के, बहुत ही यमी Shawarma और ये बहुत इजी रेसिपी है, बहुत झटपट बन जाती है और इसको बनाने के लिए किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल के आइकन को भी ज़रूर प्रेस किया करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप तक पहुंच सके। तो चलें जी, चलते हैं अपनी किचन की तरफ और देखते हैं कि ये मज़ेदार से और यमी से शवारमास किस तरह से बनाए जाते हैं और इसके लिए किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ जी मैंने ले लिया है अप्रॉक्सीमेटली 400 ग्राम्स मैंने ब्रेस्ट पीस में चिकन लिया है, ठीक है। और इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया और इसके छोटे छोटे क्यूब्स जो हैं वो मैंने कर लिए हैं। अब हमने क्या करना है, इसमें स्पाइसेस ऐड करने हैं, जिसमें मैंने हाफ़ टी स्पून इसमें क्रश्ड रेड चिली ऐड किया है। क्रश्ड रेड चिली बहुत स्पाइसी है, ये घर की बनी हुई है इसलिए बहुत ज़्यादा स्पाइसी है, इसलिए मैंने हाफ़ टी स्पून ऐड किया है। हाफ़ टी स्पून ही मैंने रेड चिली पाउडर ऐड किया है। वन ओवर फोर्थ टी स्पून मैंने इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है। हाफ़ टी स्पून के करीब मैंने सूखा धनिया और ज़ीरे का पाउडर ऐड किया है, ठीक है। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा, मैंने हाफ़ टी स्पून ऐड किया है। और अब मैंने इसमें ऐड किया जी ब्लैक पेपर पाउडर, वो भी मैंने हाफ़ टी स्पून ही इसमें ऐड किया है। प्लस मैंने इसमें केचप ऐड किया अप्रॉक्सीमेटली वन टीस्पून और थोड़ी सी केचप कह रही हूँ, चिली सॉस, ठीक है। और साथ में मैं और वन टीस्पून ही मैंने इसमें सोया सॉस ऐड किया। और ये मेरा छोटा सा बच्चा मेरे साथ वॉइस ओवर करवा रहा है। खैर इसको अब हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। प्लस इसमें योगर्ट भी जाएगी और योगर्ट मैंने इसमें अप्रॉक्सीमेटली फोर टू फाइव टी स्पून इसमें ऐड किया है, ठीक है। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और मैरिनेट तकरीबन आप आधे घंटे के लिए इसको होने दें और उसके बाद इसको आप पका लें। आ, वैसे मैंने इस इसको मैरिनेट होने नहीं रखा था, मैंने इसको फ़ौरन जो है वो कुक कर लिया था और बहुत अच्छा इसका टेस्ट आया था। लेकिन आप अगर मैरिनेट कर लेंगे तो सारे जो है वो मसाले जो है वो रच बस जाएंगे इसके अंदर और सारा इसका टेस्ट जो है अंदर तक चला जाएगा ब्रेस्ट पीस के और और भी ज़्यादा टेस्ट इन्हेंस होकर आएगा जब ये कुकड होगा। खैर एनीवेज़ ये हो गया जी मैरी ये हो गया मिक्स। और अब हम इसको कुक करेंगे। पैन में मैंने अप्रॉक्सीमेटली टू टू थ्री टी स्पून मैंने इसमें ऑयल ऐड किया है because there is no need to add too much oil in it, ठीक है। तो टू टू थ्री टी स्पून मैंने इसमें ऑयल ऐड किया और साथ में ही मैंने सारा चिकन इसमें ऐड कर दिया था। अच्छे से इसको मिक्स किया और बहुत हल्के आंच मैंने इसको तकरीबन मीडियम टू लो फ्लेम पे, पहले मैंने मीडियम फ्लेम रखी ताकि इसको अच्छे से अच्छी सी हीट पहुंच जाए और उसके बाद मैंने इसको लो फ्लेम पे तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए इसको कुक किया। दही अपना पानी खुद छोड़ेगी, चिकन भी अपना पानी जो है वो छोड़ता है, तो उसी में ये कुकड हो जाएगी क्योंकि ये ब्रेस्ट पीस है और ये बहुत जल्दी टेंडराइज्ड हो जाता है, ठीक है। तो अच्छा अब हम मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और जब ये कुकड हो जाएगा तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ। और ये देखिए जी अप्रॉक्सीमेटली बारह से तेरह मिनट लगे हैं इसको कुकड होने में, अच्छे से ये टेंडराइज्ड हो गया है। और देखिए इसका जो एक्सेस वाटर है वो मैं अब इसको ड्राई कर रही हूँ, बहुत अच्छे से पक गया था, बहुत अच्छा टेस्ट था इसका, ठीक है। इस स्टेज पे जब आप इसको जो है पानी इसका ड्राई कर रहे हो तो इसमें सॉल्ट वगैरह टेस्ट कर लें और अगर आपके मुताबिक कम है तो आप ऐड करें, एडजस्ट कर सकते हैं। खैर यहाँ पे हो गया जी इसका पानी ड्राई। अब हम इसको साइड पे रख लेंगे। और जो मैंने वेजीज कट किए हैं उनमें क्यूकम्बर है और कैबेज है, ठीक है। आप कुछ और भी ऐड करना चाहें वेजीज में तो कर सकते हैं। ये होममेड मायो, गार्लिक मायो है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, मैं आपको इसकी रेसिपी जो है बनाना सिखाऊंगी, ये किस तरह से बनाते हैं। और ये इतनी अच्छी बनती है और ये बहुत अच्छी लगती है Shawarma उसमें Shawarma में। अच्छा, ये मैंने एक एडिट पॉइंट किया है कि मैंने वेजीज़ में नहीं ऐड किया अनियन, तो जो मैंने स्लाइसेस में कट किया था वो मैंने इसके अंदर ऐड करके हल्का से इसको सौते कर लिया ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। इसका क्रंच अच्छा नहीं लगता है हमारी फैमिली में। अच्छा, दूसरी तरफ मैंने ले लिया जी Shawarma ब्रेड, इसको हम कर लेंगे हल्का सा रोस्ट, ठीक है, कि इसका अच्छा सा कलर आ जाए इसको दोनों साइड्स पे, ठीक है। तो ये देखिए जी, हाँ यहाँ Shawarma ब्रेड हो रही है जी, अच्छे से तली जा रही है, ठीक है। अच्छा सा कलर आने तक मैंने इसको जो है बनाया है ताकि दोनों तरफ से ना एक अच्छा सा कलर आ जाए इसका बस, और ये अच्छी सी हीट अप हो जाए। अच्छा, अगर आप ऑयल ना भी ऐड करना चाहें तो there is no issue, आप वैसे भी नॉन स्टिक पैन में इसको कर सकते हैं क्योंकि इसमें ऑलरेडी ऑयल होता है। तो ये ज़रा सॉफ्ट हो जाती है इसलिए मैंने इसमें ऐड कर ली थी। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे गार्लिक मायो जो कि होममेड है। Again I am saying if you want this recipe, garlic mayo की रेसिपी अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बहुत ईजी और बहुत झटपट बन जाती है और बहुत ही मज़े की बनती है। प्लस इसका पॉइंट ये है कि आप होममेड बनाएं तो आपको पता होता है कि ये किस तर इसमें क्या इंग्रेडिएंट्स गए हैं और इसका क्या टेस्ट है। अच्छा, यहाँ मैंने Shawarma ब्रेड के ऊपर जो है गार्लिक मायो लगा ली है। इसके ऊपर अगर आप इस स्टेज पे चाहें तो केचप भी जो है मिक्स करके लगा सकते हैं, दोनों चीज़ें चाहें तो सिर्फ ये लगा सकते हैं। तो मैंने कुछ पे सिंपल लगाई थी और कुछ पे जो है मैंने मिक्स करके लगाई थी, वो मैं आगे आपको चल के दिखाती हूँ। प्लस इसमें आप जो चिकन है होममेड Shawarma की ये बात है, आप चिकन अपनी जो है वो मर्ज़ी के मुताबिक डाल सकते हैं, कम डाल सकते हैं, ज़्यादा डाल सकते हैं। वैसे तो ज़्यादा ही अच्छा लगता है Shawarma में, बहुत मज़े का। और यहाँ जी रखेंगे अब हम इसके ऊपर वेजीज़। वेजीज़ में क्यूकम्बर है और कैबेज है, आप चाहें तो टमाटोज़ भी डाल सकते हैं इसके अंदर जूलियन कट करके, ठीक है। तो that is really up to your taste कि आप इसमें क्या क्या ऐड करना चाहते हैं, क्या क्या Shawarma में आप जो है पसंद करते हैं। तो मैंने यही दो इंग्रेडिएंट्स रखे हैं। प्लस मैंने अनियन भी ऐड किया था, लेकिन अनियन को मैंने क्रंच उसका थोड़ा सा ख़त्म करने के लिए मैंने उसको हल्का सा सौते कर लिया है चिकन के अंदर।
ऊपर से इसके मैंने ढेर सारी लगा दिया जी केचप और अब हम इसको कर देंगे जी बंद, जो कि मैंने टूथपिक से किया है, ठीक है just for the sake of video. बाद में फिर मैंने इसको रैप कर लिया था। तो ये देखें जी टूथपिक की वजह से कि मुझे क्योंकि थंबनेल लेना होता है और वीडियो में दिखाना होता है कि ये देखें कितना यम्मी लग रहा है। आखिर आप भी इम्प्रेस होंगे तभी तो आप बनाएंगे, इस ये रेसिपी को ट्राई करेंगे। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत मज़े की ये रेसिपी बनी थी, बहुत ही अच्छा Shawarma बना था और घर का Shawarma और क्या ही बात है, ठीक है। तो जितने में आप बाज़ार से दो लेके आएंगे ना, उतने में ये सबके लिए घर बन जाएंगे Shawarma। इतनी अच्छी जो है वो Shawarma की ये रेसिपी है, आप एक दफ़ा ट्राई करके देखें, बिलीव में आपको बहुत पसंद आएगी। और देखिए माउथ वाटरिंग है, साइड से देखें किस तरह से केचप और गार्लिक मायो जो बाहर आ रही है। और ये देखें मैंने यहाँ पे जो कुछ Shawarmas मैंने आपको बताए थे कि उसके ऊपर मैंने केचप भी लगाई थी और प्लस जिसको ज़्यादा गार्लिक मायो चाहिए उसको ऊपर से भी लगा दी। तो Homemade Shawarmas में आप अपने मुताबिक जो है वो क्रिएटिविटी कर सकते हैं और कम ज़्यादा कर सकते हैं कोई भी चीज़ को। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। और इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट रेसिपी में फिर से आपसे मिलूंगी। जब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा अगर आपको गार्लिक मायो की रेसिपी चाहिए। इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी में मिलूंगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।